नमस्कार दनगरी न्यूस की खास पेशकल्स डिजिटल बिलिटिन में आपका स्वागत है। मैं हूँ ललित वर्मा। चलिए रुख करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। चुनावी समिकरण की बात की जाये तो सातों सीटों पर इस बार काफी अच्छी टकर देखने को मिली है। तो वहीं राजनितिक विशेशग्यों की अगर बात की जाये तो 4-5 सीटे जीत का दावा बीजेपी की जोली में किया जा रहा है। इसके साथ ही कॉंग्रेस के खाते म में एक से दो सीट जाने की संभावनाय जताए जा रही है। अलाकि देवली उनियारा और जूंजनों सीट पर निर्दली है तो वहीं ख्यूंसर में आलरपी और 84 में भारत आदिवासी पार्टी की टकर भी देखते हुए नजर आ रही है। प्रदेश के युवा बेरोजगार नोकरी का सपना देख रहे हैं लेकिन विवागों की लापरवाई कहीं नहीं युवाओं के सपनों पर पानी फिरते वे नजर आती है। निर्दारित की गई है। जबकि 25 नवंबर को ही BSTC की परीक्षा के साथ ही सूचना साइक भरती के दस्तावे सत्यापन की टिथी भी निर्दारित है। ऐसे में युवाओं ने आउसिंग बोर्ड से टाइपिंग तिथी को परिवर्तित करने की मांगती एच कर दी है। आउसिंग बोर्ड की ओर से टाइपिंग टेस्ट की तिती नहीं बदलने की बात कही गई है। इसके साथ ही आने वाले दिनों में दिन और रात के ताप पान में मौसम विभागने और गिरावट होने की सम्भावना जटाई है। शादी का जहांसा देकर बलातकार के आरोप का सामना कर रहे एक युवक को सुप्रिम कोर्ट ने राहत दे दी है। शिक्ष नायले का कहना है कि सहमती के साथ सम्मन में रह रहे जोड़े के भी सिर्फ ब्रेक अप हो जाने के कारण पुरुष के खिलाफ आपरादिक मुकदमा नहीं चलाया जा सकते हैं। शिकायत करता महिला ने आरोपी के किलाफ 2019 में रेप केस दर्च करवाये था। तैसिलदार राजस्व लेखाकार भरती से जुड़े अभ्यरतियों ने आज राजस्तान करमचारी चैन अध्यक्ष और सचीव के सामने पीडा रखी। इस दोरान करमचारी चैन बोर्ड अध्यक्ष ने इन सैक्ड़ों युवाओं को सुना और उनकी मांगों को बोर्ड की तरफ से कारवाई का आश्वशन दिया। को बता दे कि राजस्तान करमचारी चैन बोर्ड ने साल 2023 में कनिष्ट लेखाकार तैसिल राजसों लेखाकार भरती का विज्यापन जारी किया गया था। मगर अभी भी इस भरती को युवाओं को अंतिम परिणाम का इंतजार है परिक्षा में कानोनी अर्चनों की वजह से निया एले ने इस्टे दे रखा है युवाओं ने इस भरती को निया एले में मजबूत पहरवी करने की बांग बोर्ड अद्यक्ष मेजर जनरल आलोकरा से की बोर्ड अद्यक्ष ने करीब एक घंटे तक ही इन युवाओं की पीड़ा सुनी इन युवाओं को बोर्ड की तरफ से मजबूत पहरवी करवाने का आश्वशन भी दिया गया राहूल गांदी के निशाने पर एक बार फिर से गोताम अडानी नजर आये राहूल गांदी ने इसके साथ राहूल गांदी ने अमेरिका में क्राइम किया है लेकिन भारत में उन पर कोई कारवाई नहीं की जा रही है राहूल गांदी ने कहा है कि अडानी को प्रोटेक्टर से भी की चेर परसन माधवी बुच पर भी केस होना चाहिए रास्थान हाई कोर्ट एडवोकेट एसोशेशन के चुनाओ को लेकर वकिलों में विवाद हो गया है एडवोकेट एसोशेशन के चुनाओ हर साल होते हैं लेकिन इसमें संशोधन करते वे चुनाओ दो साल में करवाने का फैसला किया गया है इस फैसले को हाई कोर्ट में च अच बाइस नमंबर से शुरू होने जा रहा है लेकिन पहले टेस्ट में भारत की ओर से यह शेशी जाइसवाल के साथ ओपनिंग कौन करेगा इसको लेकर सवाल अभी भी बना हुआ है रोई शर्मा अपने पारिवारीक वज़े से तो शुपमन गिल चोटिल होने की वज़े स देवधत्त पढिकल के आने की पूरी समह न नजर आ रही है जाइसवाल के साथ ओपनिंग के विकल रूप में भारत के पास अभी मन्यूश्वन और उस्दिय, यानि D.O.J की ओर से ग्राव्जर को बेशने का दवाओ बनाया जा रहा है कोट की ओर से इस मामले में फैसलाय सुनाया जा सकता है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार गूगल सर्च पर गलत तरीके से मार्केट पर कब्जा करने के आरोप लगे हैं यूएस सरकार गूगल क्रॉम की मौनोपॉली को कम करना चाहती है इसलिए कदम उठाया जा सक सकता है तो यह थी दिन भर की तमाम बड़ी खबरे कल फिर से आपके साथ रूबरू होंगे तब तक के लिए नमस्कार